अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम मोहम्मद राशिद है, मैं दिल्ली से हूँ। मेरा सवाल ये है, Kya Nek Logon Ko Qabr Ki Mitti Nahi Khati Hai? जिस तरह ये तो मैंने सुना है कि अम्बिया जितने भी हैं, नबी हैं, वो उनकी बॉडी एज इट इज़ वैसी की वैसी रहती है, लेकिन इसके अलावा भी क्या जो नेक लोग होते हैं उनके साथ भी ये मामला होता है? अगर ऐसा कुछ है तो कुरान और हदीस की रोशनी में आप वजाहत कर दीजिए।
ये हमारे मोहम्मद राशिद भाई हैं, इनका सवाल ये है कि अम्बिया अलैहिस्सलाम के बारे में जिस तरह से है कि उनके जिस्मों को मिट्टी नहीं खाती है, तो क्या नेक लोगों के बारे में भी है कि उनके जिस्मों को भी मिट्टी नहीं खाती है? तो देखिए, अम्बिया अलैहिस्सलाम के बारे में तो ये बात पक्की है कि उनके जिस्म को मिट्टी नहीं खाती है, लेकिन बाकी जो दीगर सालिहीन हैं, नेक लोग हैं, उनके जिस्म को मिट्टी खाती है नहीं खाती है, तो ऐसी कोई हदीस नहीं है, ना कोई आयत है। यानी कुरान हदीस में उनके जिस्म के ताल्लुक से कोई बात नहीं है, बल्कि ख़ास हदीस में जो ख़ास अम्बिया के ताल्लुक से ये कहना कि अम्बिया की जिस्म को मिट्टी नहीं खाती है, ख़ुद उसमें एक इशारा है कि अम्बिया के अलावा दीगर जिस्म को मिट्टी खा जाती है। लेकिन इसके बावजूद भी अगर अल्लाह रब्बुल आलमीन अपने किसी नेक बंदे के जिस्म को बाकी रखना चाहे तो अल्लाह से कोई बईद नहीं, ये मुमकिन, हम इसका इनकार भी नहीं कर सकते। यानी अगर अल्लाह रब्बुल आलमीन चाहे कि किसी के जिस्म को मिट्टी ना खाए और वो सही सलामत बना रहे, तो अल्लाह ताला ये शर्फ़ किसी को दे दे, तो इसमें कोई ताज्जुब की बात नहीं। सही बुखारी की रवायत है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जहाँ पे मदफून है वहीं पे अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु, उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह अन्हु को भी दफन किया गया है। और एक बार दीवार गिर गई थी वहाँ की, चूँकि वो हुजरे में दफन है इसलिए वो हुजरे की दीवार है, वो कोई मज़ार नहीं है। कुछ लोग इस हदीस को पेश करके कहते हैं देखो मज़ार बनाना जायज़ है क्योंकि वो दीवार गिरी थी। वो दीवार मज़ार की नहीं, हुजरे की है। तो दीवार गिरी थी, वहाँ पे कुछ मरम्मत का काम हो रहा था, तो किसी का पैर बाहर आ गया था, तो कुछ लोगों को पहचान के लिए बुलाया गया, तो कुछ लोगों ने देखा कि वो उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह अन्हु का पैर है, तो वैसे ही बना हुआ था वो। तो उससे पता चलता है कि उस वक्त तक उनके जिस्म को मिट्टी ने नहीं खाया था। तो हो सकता है कि आगे भी वही हाल रहा हो। अल्लाह रब्बुल आलमीन अगर किसी को ये शर्फ दे दे तो कोई बईद की बात नहीं है। तो अम्बिया अलैहिस्सलाम के बारे में तो ये बात मनकूल है कि उनके जिस्म को मिट्टी नहीं खाती है, लेकिन दीगर जो नेक लोग हैं उनके बारे में कोई गारंटी नहीं है। अगर अल्लाह चाहे तो उनका जिस्म बाकी भी रह सकता है, अल्लाह चाहे तो उनका जिस्म मिट्टी में मिल सकता है। ये अल्लाह की मर्ज़ी है, हम उसके बारे में कोई फ़ैसला नहीं कर सकते, ना कोई ऐसी बात आपके सामने रख सकते हैं। अल्लाह आलम बिस्सवाब। उम्मीद है कि आपको जवाब मिल गया होगा।
ऐसे ही और वीडियोस बनाने में हमारी मदद करें। iPlus TV को जरूर डोनेट करें।